You know काफ़ी लोग कह रहे हैं कि क्योंकि सुशांत एक इंस्पिरेशनल पर्सन थे, एक यूथ आइकॉन थे, तो उनको Suicide नहीं कमिट करना चाहिए था। क्यों? जो लोग बहुत इंस्पिरेशनल होते हैं या जो लोग बहुत limelight में होते हैं, तो क्या डीप डाउन वो कुछ गो थ्रू नहीं कर रहे होते हैं? हम जितनी भी limelight देखते हैं ना बाहर, डीप डाउन बहुत Darkness होती है, स्पेशली इस इंडस्ट्री में बहुत Darkness है, बहुत बहुत ज़्यादा शैलो है कहीं ना कहीं। You know मैं एग्जैक्टली इस इंडस्ट्री में नहीं रही हूँ, बट इवेंट इंडस्ट्री में रही हूँ, तो मुझे पता है कि मैं मैं भी क्या क्या गो थ्रू करती थी। मेरे पास कई बार एक्टर्स भी आए हैं जिनको मैंने ट्रेन किया है। कई बार आकर एक्टर्स मेरे को बोलते थे कि नेहा, अब तो ये स्ट्रगल बर्दाश्त ही नहीं हो पा रहा है। कई बार you know जो लोग हैं जो हमें हायर करना चाह रहे हैं, कास्टिंग डायरेक्टर्स, वो ये बोल रहे हैं कि you know या फिर तो आपको थोड़ा सा हमारे साथ समझौता करना पड़ेगा, या फिर जैसे आपको आगे बढ़ना है आप आगे बढ़ जाइए। You know ये कुछ टर्मिनोलॉजीज़ हैं जो कि लोग यूज़ करते हैं अक्सर इस इंडस्ट्री में कि समझौता एंड you know हमारे साथ अच्छा रिश्ता बना लो एंड ऑल ऑफ that. आपको नहीं पता कि एक व्यक्ति क्या गो थ्रू कर रहा होता है, you know. सो प्लीज़ हम इसके ऊपर ना थोड़ा कमेंट ना ही करें तो अच्छा है कि किसने क्यों Suicide किया। एक व्यक्ति जो अपनी मूवी में एक अच्छा सा मैसेज दे रहा है, ज़रूरी नहीं है कि वो रियल लाइफ में वैसा ही जी रहा हो, ऐसा बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। हर व्यक्ति वैसा नहीं जी रहा होता, you know. I mean मेरे साथ कितनी बार ऐसा होता था जब मैं इवेंट होस्ट करने जाती थी, बड़े सारे कोट्स मैं बोला करती थी, बट मुझे नहीं पता कि अगर वो मैं रियली में जी रही थी। हाँ, as a coach of course हमें वो सब चीज़ें जीने की ज़रूरत है क्योंकि हम वही चीज़ सिखा रहे हैं, बट वो सिर्फ एक एक्टिंग कर रहे हैं, you know एक मूवी में, तो हम ये नहीं सोच सकते हैं कि वो वैसे ही जी रहे होंगे। सो प्लीज़ ऐसे कमेंट्स बिल्कुल भी मत करिए क्योंकि आपको नहीं पता कि वो क्या गो थ्रू कर रहा था वो व्यक्ति, राइट? और क्या उनके पास इतना पैसा नहीं था कि वो अच्छा एक अच्छे डॉक्टर को हायर कर सके, या क्या उनके आसपास लोग नहीं थे जिनसे वो बात कर सकते हैं? डेफिनेटली। लेकिन कभी-कभी ना क्या होता है कि जब भी आपको सुसाइडल थॉट्स होते हैं या आपको Depression हो, हो रहा होता है या अंदर ही अंदर आपको कोई चीज़ खा रही होती है ना, कई बार आपको लगता है कि कई कई बार ऐसा होता है कि आप ना शेयर कर आप शेयर करना ही नहीं चाहते हो। आपको लगता है कि वो नेगेटिव अंदर जो नेगेटिव चीज़ है जो आपके अंदर बढ़ती जा रही है वो इतनी बढ़ती जा रही होती है कि थोड़ी बहुत पॉजिटिविटी से कभी-कभी फ़र्क नहीं पड़ता है। और कई बार लोगों को ऐसा रहता है, you know, मैंने अपने मेंटोर से एक you know एक स्टेटमेंट हमेशा सीखी है, कोट है, misery is a people's best possession. कई बार मिजरी ही हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पोजेशन बन जाता है और हम उसी के साथ इतनी स्ट्रांगली अटैच हो जाते हैं।
तो देखिए, हम इस दुनिया में आए हैं, वैसे भी हमारा कुछ भी नहीं है यहाँ पर, है ना। जो हम यहाँ पर कमाएंगे वो हम यहीं पर ही छोड़ के जाएंगे या ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को देकर जाएंगे, राइट। तो अगर आप किसी भी चीज़ से अटैच हो रहे हो, अपने कर्म से भी अटैच हो रहे हो, अगर आप अगर आप बहुत ज़्यादा सर्विस का काम करते हो, अगर आप उससे भी अटैच हो रहे हो, तो वो भी आप नहीं लेकर जाओगे। लोगों को सिर्फ आपके थोड़े बहुत काम अच्छे जो आपने करे हैं वो आपको याद रहेगा, आपने कोई अच्छा कंट्रीब्यूशन करा है वो आपको याद रह, उनको याद रहेगा। लेकिन अगर आप उसके साथ अटैच हो जाओगे तो नेचुरल सी बात है कि वो तो आपको बिल्कुल भी हेल्प नहीं करेगा। आप और ज़्यादा डीप डाउन और नेगेटिविटी में चले जाओगे। तो आप एक ट्रैवलर की तरह, एक पैसेंजर की तरह आए हो, you know, आप पैसेंजर की तरह जियो। आपको उस जिस गाड़ी में आप you know सफ़र कर रहे हो, उस गाड़ी के आप ड्राइवर हो, मैं मानती हूँ आप हो, लेकिन उसको ख़त्म करने का आपका कोई भी हक नहीं है, बिल्कुल भी हक नहीं है, है ना। इस चीज़ को आप जान लो। अगर कुछ है जिसको आप चेंज कर सकते हो, वो है कि धीरे धीरे कर कर आप अपने आप को थोड़ा सा बदल सकते हो, अगर आपके माइंड में ऐसे कोई भी थॉट्स आ रही हैं तो। तो सिमिलरली अगर इनके मन में कुछ भी ऐसा आ रहा था, ऑफकोर्स मैं मैं बिल्कुल भी कमेंट नहीं करना चाहूँगी, क्योंकि जैसे मैंने पहले ही बताया कि मैं वहाँ पर रह चुकी हूँ, मैंने वो गो थ्रू किया हुआ है, और अभी थोड़ी देर पहले मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई थी। और ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊँ तो बहुत मन बहुत भारी हो गया है, क्योंकि ऑफ कोर्स जब आप देखते हो you know लोगों को जाते हुए, तो आपको कहीं ना कहीं लगता है कि you know क्या रीज़न हो सकता है, क्या ऐसी कमी रह गई थी you know जो वो पूरी नहीं हो पाई। लेकिन अभी इस वक्त मेरी आपसे सिर्फ एक ही गुजारिश है कि सुशांत के लिए आप सिर्फ प्रे करिए, उनके फैमिली मेम्बर्स के लिए प्रे करिए, ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेंथ मिले। इस वक्त अपनी नेगेटिविटी, अपनी कोई भी थॉट्स मत रखिए, that's it, बस प्रे करिए। इस वक्त सिर्फ प्रेयर्स ही काम करेंगी। और जिस भी जिस भी you know environment में वो इस वक्त हैं, उनकी सोल इस वक्त हैं, बस वो और प्योर हो जाए, that's all we can pray for, right. और मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस टाइम एनवायरनमेंट में because of lockdown as well बहुत नेगेटिविटी है, तो लोग अपना गुस्सा, अपनी भड़ास बाहर निकाल रहे हैं सोशल मीडिया के ज़रिए, और कुछ पता नहीं होता कि एक you know किसी ने आपके फेसबुक पर एक कमेंट करा होगा और you know या आपने किसी के फेसबुक पर एक कमेंट करा होगा और वो उस इंसान का लास्ट कमेंट हो सकता है। सो प्लीज़ थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखिए, सेंसिटिव रहिए, ज़्यादा पोस्ट मत करिए इसके बारे में, और you know अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाइए, that's it. अप जितनी भड़ास आप कम निकालोगे सोशल मीडिया पर, उतना ही आप लोगों को हेल्प करोगे। और एक अच्छे लिसनर बनिए, जहाँ पर किसी की मदद कर सकते हो वहाँ पर उसकी मदद करिए सेल्फलेसली। मैं भी करती रहती हूँ ऑन अ रेगुलर बेसिस, जहाँ पर मुझे लगता है कि किसको मदद की ज़रूरत है। और स्पेशली अगर आपको थोड़ी सी भी ज़रूरत मेरी होती है मदद की, तो आप प्लीज़ मुझे लिख सकते हैं।
मेरे ईमेल आईडी पर info@nlpwithneha.com। मैं और आपकी जो भी सिचुएशन है मैं उस पर एक वीडियो बनाऊंगी और अगर पॉसिबल हुआ तो डेफिनेटली मैं आपसे फ़ोन पे भी बात करूँगी। बट uh, मेरी आपसे यही गुजारिश है कि प्लीज़ अपनी भड़ास मत निकालिए बाहर, उस इंसान के लिए प्रे करिए और अपने आप को पॉजिटिव रखिए और जितनी आप पॉजिटिविटी रेडिएट करेंगे उतनी ही आपको भी पॉजिटिविटी मिलेगी। Thank you so much, bye.